State schedule of rate SSR 2022-23। अभी 2022-23 का एसएसआर है। इस एसएसआर के मुताबिक ही अभी हम काम सीख रहे हैं या हम एस्टिमेट बना रहे हैं। जब नया आएगा तो नए के हिसाब से हम काम करेंगे। ये एस्टिमेट है हमारा जिसे हमने ओपन किया। अभी हमने कुछ भी नहीं बनाया है। ये शीट के नाम दिए हमने, एस्टिमेट में कौन कौन सी शीट होती है ऐसे नाम दिए हमने। और देखिए यहाँ पर पहले ये एस्टिमेट है, उसके बाद ये एसएसआर है और उसके बाद ये पीडीएफ का एसएसआर है। तो जब भी हमको एस्टिमेट बनाना है तो सबसे पहले हमारा जो एस्टिमेट बनाना है वो ओपन होना चाहिए, उसके बाद हमारा ये एसएसआर ओपन होना चाहिए और उसके बाद एसएसआर जो पीडीएफ का वो ओपन होना चाहिए। ये एस्टिमेट का जो बात, अभी जो एस्टिमेट की मैंने बात बताई है ये ट्रेनिंग के हिसाब से है। हमको इस तरीके से ही ट्रेनिंग करना है। बाद में आपको सब समझ में आ गई चीज़ें तो आपके हिसाब से कैसे भी आप फाइल को ओपन कर सकते हैं। ट्रेनिंग के हिसाब से आपका जब भी आप घर पे काम करेंगे तो ये बात याद रखना है कि पहले एस्टिमेट, उसके बाद एसएसआर और उसके बाद जो एसएसआर है पीडीएफ का, ये तीन चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। सबसे पहले जो हमारी शीट होती है एस्टिमेट में वो कवर की शीट होती है। कवर की शीट हम बाद में बनाना सीखेंगे। इसी उस, उसके बाद की जो शीट है वो फंड हेड शीट है, इसे भी हम बाद में बनाएंगे। जो तीसरी शीट होती है उसे जनरल रिपोर्ट कहते हैं और जनरल डिस्क्रिप्शन भी कहते हैं, जिसे हम बाद में बनाएंगे। ये रिकैप शीट है जिसे जनरल एब्स्ट्रैक्ट भी कहते हैं। ये एब्स्ट्रैक्ट शीट बनने के बाद हम बनाएंगे। इसी तरीके से मेजरमेंट, रेट एनालिसिस, एब्स्ट्रैक्ट और मटेरियल की शीट, ये चार शीट में हम एक साथ काम करते हैं, एक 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 कर कर, एक आइटम एक आइटम एक आइटम ऐसा। सबसे पहले हम मेजरमेंट में काम करते हैं, उसके बाद हम रेट एनालिसिस में काम करते हैं, उसके बाद अगर उस आइटम को मटेरियल लग रहा है तो मटेरियल की शीट में काम करते हैं और उसके बाद एब्स्ट्रैक्ट की शीट में काम करते हैं और उसके बाद रिकैप। तो एक साथ एक दो तीन और ये चार, चार शीट में काम होता है। क्वेरी शीट हम बाद में बनाएंगे। अब ये मेजरमेंट की शीट है। मेजरमेंट शीट में देखो हमने सबसे पहले यहाँ पे नेम ऑफ वर्क लिखा है, यहाँ पे मेजरमेंट शीट टाइप किया है हमने, यहाँ पर आइटम नंबर है, ये आइटम का डिस्क्रिप्शन है, इसे आइटम कहते हैं हम। जैसे ये एक्सकेवेशन का आइटम है, ये आइटम नंबर है, ये एसएसआर से आता है। देखो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो ये एसएसआर का नंबर है, एसएसआर आइटम नंबर, और इस नंबर का ये डिस्क्रिप्शन होता है। उसके बाद देखो ये यूनिट है और यहाँ पर रेट है। ये जो लेबर रेट है अभी हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो एसएसआर से देखो आइटम नंबर, उसके बाद ये रहेगा हमारा आइटम का डिस्क्रिप्शन। ये चीज़ भी हमें लगती है जिसे स्पेसिफिकेशन कह रहे हैं हम। उसके बाद देखो ये यूनिट है और ये हमारा रेट है जो हमको रेट एनालिसिस में ले जाना होता है। तो हमारे पास कौन कौन से काम की चीज़ें होगी फिर? आइटम नंबर हो गया, डिस्क्रिप्शन हो गया, स्पेसिफिकेशन हो गया, यूनिट हो गया और ये रेट हो गया। ये जो रेट है इसके अंदर जीएसटी नहीं होता है, ये चीज़ हमें याद रखना है। अभी यहाँ पर देखिए ये आइटम नंबर एक हमने बनाया था कल, इसे मैं थोड़ा सा डिलीट करके एक बार फिर से बता देता हूँ ताकि आपको अच्छी तरीके से ये चीज़ समझ में आ जाए। देखो मैंने सिलेक्शन किया, कैसे सिलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ क्लिक करेंगे, शिफ्ट प्रेस करके इस पर क्लिक करेंगे, ये सिलेक्ट हो जाता है। यहाँ पर देखो ये होम टैब है और ये सेल्स पैनल है, डिलीट पे क्लिक करेंगे यहाँ पर, ये देखो ये ड्रॉप डाउन एरो पे तो बहुत सारे ऑप्शन है। तो यहाँ पर देखिए डिलीट शीट रोज, ये हमें डिलीट और ऐड करने की चीज़ें लगने वाली है, इसलिए बताया जा रहा है। अब सबसे पहले देखो ये आइटम नंबर है, तो ये एक सेल छोड़कर या एक रो छोड़कर मैं यहाँ क्लिक करा करता हूँ। यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर एक टाइप करता हूँ जो यहाँ पर आपको दिखाई देगा। अब मैं टैब की का इस्तेमाल करता हूँ, यहाँ पर आ जाता हूँ। अब मुझे देखिए यहाँ पर ये 2.11, इसे 2.11 बोलो या 2.11 बोलो, आपको जो समझ में आए वो बोलिए समझने के लिए। 2.11 बोलो, जैसे समझ में आए वैसे आपको समझ में आना है, क्योंकि हम यहाँ पर कोई लैंग्वेज नहीं सीख रहे हैं, एस्टिमेट सीख रहे हैं। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे और उसको इस तरीके से ड्रैग करके सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर यहाँ डबल क्लिक किया मैंने शुरुआत में और शिफ्ट की को प्रेस करके आखिर में देखो यहाँ पे क्लिक किया तो ये सिलेक्ट हो जाता है। यहाँ यहाँ पर डबल क्लिक किया मैंने और शिफ्ट प्रेस करके यहाँ पर शुरुआत में क्लिक किया तो ये सिलेक्ट हो जाता है। या फिर यहाँ डबल क्लिक किया और उसके बाद एक साथ ट्रिपल क्लिक किया तो भी ये सिलेक्ट हो जाता है। या फिर यहाँ मैंने डबल क्लिक किया और उसके बाद कंट्रोल ए किया तो भी ये सिलेक्ट हो जाता है। तो आपको जो तरीका पसंद हो सिलेक्शन का बिल्कुल सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर डबल क्लिक करता हूँ और उसे ड्रैग करके सिलेक्ट करता हूँ। कंट्रोल सी करेंगे। उसके बाद देखिए मेरा ये एस्टिमेट है, बिल्कुल ये आइटम नंबर के बाजू में यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे और कंट्रोल वी करेंगे, जिसकी वजह से ये यहाँ पर आ जाता है। अब मैं यहाँ क्लिक करूँगा, शिफ्ट प्रेस करके देखो ये जो एल है मेरा क्वांटिटी से पहले का ये कॉलम, यहाँ पर क्लिक कर दूंगा तो ये सिलेक्ट हो जाता है। उसके बाद ये मर्ज है, ये देखिए होम टैब है, अलाइनमेंट है, मर्ज यहाँ पे क्लिक करेंगे, रैप टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ये जो बॉक्स है लॉन्चर बॉक्स इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दो ऑप्शन मिलते हैं, पहला हॉरिजेंटल है, मैं यहाँ क्लिक करता हूँ और जस्टिफाई लेता हूँ। ये वर्टिकल है, मैं यहाँ भी क्लिक कर सकता हूँ और यहाँ भी। ये वर्टिकल में यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा और इसे टॉप करके ओके कर दूंगा।
अब देखिए यहाँ पर मैं क्लिक करूँ, चाहे इधर क्लिक करूँ, लेकिन मुझे इसके बॉटम में आना होता है। यहाँ पर देखो ये जो है ना इसके बॉटम में, अभी देखो मैंने यहाँ क्लिक किया है और इसके बॉटम में आया तो देखो मेरा कर्सर कैसा है। और अगर मैंने इस पर क्लिक किया या इस पर क्लिक किया, ये जो रो दिख रहा है ना मेरा, ये रो कहीं भी क्लिक कर सकते हैं आप। तो जब मैं यहाँ क्लिक करूँगा तो ये हाईलाइट होता है देखो, और इसके बॉटम में मेरा ये कर्सर लाया मैंने, मेरा पॉइंटर लाया, तो देखो कैसा शेप हो गया है। माउस का बटन प्रेस करके इसको ऐसा ड्रैग करना है नीचे की तरफ तो ये बढ़ जाता है। देखो यहाँ बीच में गैप दिख रहा है, यहाँ आखिर पे देखिए यहाँ पर, तो थोड़ा सा मैं ऐसा और छोटा कर सकता हूँ। अब ये देखिए यहाँ पर क्लिक करता हूँ मैं, यहाँ पर देखिए ये बॉटम में है। अगर मैं यहाँ क्लिक करूँगा तो देखो ये टॉप पे आ जाता है, और ये जो नीचे वाले हैं ना ये ये हॉरिजेंटल काम करते हैं, देखो ये सेंटर में आ जाता है। तो ये आइटम नंबर एक हो गया और ये उसका डिस्क्रिप्शन हो गया। अब मैं यहाँ क्लिक करूँगा और टाइप करूँगा P W D S S R of, अभी 2022-23 है तो 2022-23 लिखेंगे। अगर अभी 24-25 का आ जाएगा तो 24-25। उसके बाद टाइप करेंगे आइटम नंबर। अभी मेरा 2.11 है, दो पॉइंट टू पॉइंट वन वन है, तो मैंने वो टाइप कर दिया है। देखिए आइटम नंबर ये हो गया, ये डिस्क्रिप्शन हो गया, इसे आइटम कहते हैं हम। और ये जैसे एक्सकेवेशन का आइटम है, ये उसका आइटम नंबर है। ये दो चीज़ें और ये एक तीसरी चीज़, मतलब देखो एक दो तीन चीज़ें अब तक होगी हमारी। अब मुझे सीसी रोड बनाना है तो मैं यहाँ क्या करूँगा, फॉर सीसी रोड भी लिख सकता हूँ या सिर्फ टाइप कर सकता हूँ सीसी रोड। तो यहाँ टाइप कर देंगे हम सीसी रोड। अब चेक करने वाले को भी पता है और बनाने वाले को भी पता है कि ये एक्सकेवेशन का आइटम है और सीसी रोड के लिए लिया जा रहा है। देखो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और एक टाइप करूँगा, उसके बाद मैं टैब की का इस्तेमाल करूँगा और एक्स टाइप करूँगा जो कि कैपिटल होगा। उसके बाद ये दोनों को मैं सिलेक्शन कर लूँगा यहाँ पर और कंट्रोल सी करके यहाँ बाजू में क्लिक करूँगा, कंट्रोल we. उसके बाद मैं यहाँ क्लिक करूँगा, कंट्रोल we. अब यहाँ पर देखिए ये जो लेंथ है, मैं यहाँ क्लिक करूँगा और यहाँ पर ये होम टैब है, ये नंबर का पैनल है। यहाँ पर देखिए इंक्रीज डेसिमल एक दो तीन। उसके बाद ये मैं दोनों को सिलेक्ट करूँगा, कंट्रोल सी यहाँ पे क्लिक करूँगा, कंट्रोल we यहाँ पे क्लिक करूँगा, कंट्रोल we. और ये सिलेक्शन छोड़ने के लिए कीबोर्ड से एस्केप प्रेस करूँगा। मुझे अभी 100 मीटर का रोड बनाना है तो यहाँ 100 टाइप करूँगा, जो कि देखो यहाँ दिखाई देगा। मैं टैब की का इस्तेमाल करूँगा और यहाँ पर आने के बाद चार टाइप करूँगा। मुझे चार मीटर का रोड बनाना है, चार मीटर चौड़ा रोड है मेरा, टैब की का इस्तेमाल करूँगा। इसका जो एक्सकेवेशन है मैं पॉइंट थ्री ले रहा हूँ, देखो यहाँ पे दिखाई देता है। और उसके बाद टैब की करूँगा मैं, यहाँ पर इक्वल टाइप करूँगा मैं और टैब की का इस्तेमाल करूँगा। कैलकुलेटर से इसका कैलकुलेशन आपको चेक कर लेना होता है। मैं यहाँ क्लिक करूँगा, इक्वल टाइप करूँगा और पी आर टाइप करूँगा तो यहाँ देखो प्रोडक्ट मिलेगा। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ जाता है।
अभी ये कुछ गलत हो गया तो बैक जो स्केप है उसको प्रेस करता हूँ मैं तो चला जाता है। यहाँ क्लिक करना होता है, इक्वल करना होता है, पी आर टाइप करेंगे तो प्रोडक्ट आता है। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ और उसके बाद टैब की करूँ तो भी वो फार्मूला वहाँ पे आ जाता है। फार्मूले को हटाना है तो एस्केप प्रेस कर देंगे तो निकल जाता है। यहाँ पे क्लिक करेंगे इक्वल पी आर ओ, देखो यहाँ पे प्रोडक्ट मिल रहा है मुझे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और टैब की का इस्तेमाल करेंगे तो वो आ जाता है। उसके बाद क्या करेंगे कि यहाँ क्लिक करना है, शिफ्ट को प्रेस करना है और इस पर क्लिक करना है जहाँ तक ये ज़रूरत है और इंटर कर देना है, तो जिसकी वजह से यहाँ पर ये कैलकुलेशन हो जाता है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर देखिए इंक्रीज डेसिमल एक, एक क्लिक करते से वहाँ पे दो आ गए हैं, ये सिर्फ मुझे दो डिजिट रखना है। हकीकत में इसे तीन डिजिट रखना चाहिए, लेकिन अलग-अलग जगह अलग-अलग काम होता है, इसलिए मैं एक जनरल आपको बता रहा हूँ, एक टिपिकल तौर पे बता रहा हूँ। इसे तीन डेसिमल तक रखना चाहिए, तो अभी हम दो ही रखेंगे। उसके बाद यहाँ मैं क्लिक करूँगा तो देखो यहाँ पे ये फार्मूला दिखाई देता है, और अगर मैं डबल क्लिक करूँगा तो ये फार्मूला यहाँ भी दिखाई देता है और यहाँ भी दिखाई देता है। तो अगर मैं सिंगल यहाँ पे क्लिक करूँगा तो मैं यहाँ काम कर सकता हूँ, और अगर मैं यहाँ डबल क्लिक करूँगा तो मैं यहाँ भी काम कर सकता हूँ। तो देखो ये इक्वल के बाजू में मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया तो मेरा कर्सर जो है, पॉइंटर जो है वहाँ पर आ गया है। उसके बाद मुझे यहाँ टाइप करना है आर ओ यू, और ये आर ओ you type करने के बाद देखो ये राउंड सिलेक्शन है, इस पर डबल क्लिक करना है और आखिर में क्लिक करना है, कॉमा टू करना है, और आप इसे क्लोज कर सकते हैं ब्रैकेट से, या फिर अगर आप इंटर करते तो देखो क्या प्रॉब्लम आता है। ऐसा कुछ तो भी प्रॉब्लम आया तो आप और एक इंटर करेंगे तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। देखो मैं और एक इंटर कर देता हूँ तो कुछ तो भी प्रॉब्लम बता रहा है अभी। तो यहाँ पर देखिए कॉमा के बाद में यहाँ पे टू करना है और दो इंटर करना है, एक दो, तो ये दुरुस्त हो जाता है। उसके बाद देखिए यहाँ पर ये एक रो को और छोड़ना है, ये जो वाला ये सेल है इसको और छोड़ना है, और यहाँ पे क्लिक करके देखो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो देखो ये दोनों सिलेक्शन हो गया है, ये भी और ये भी, और इंटर कर देना है। उसके बाद इसे क्लिक करना है और इसे यहाँ पे बोल्ड कर देना है। अगर मैं यहाँ डबल क्लिक करूँगा तो देखो यहाँ फार्मूला यहाँ भी दिखता है और यहाँ भी दिखता है। अगर मैं सिंगल क्लिक करूँगा तो मैं यहाँ काम कर सकता हूँ, और अगर डबल क्लिक करूँगा तो मैं यहाँ भी काम कर सकता हूँ और यहाँ भी काम कर सकता हूँ। इसके प्रेस कर रहा हूँ मैं बाहर आ जाता हूँ। अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ और ये इक्वल के बाजू में यहाँ पे क्लिक करता हूँ, आर ओ you type करता हूँ। ये राउंड सिलेक्शन है मेरा, टैब की का इस्तेमाल करता हूँ मैं, तो यहाँ फार्मूले में आ जाता है वो। आखिर में क्लिक करेंगे, कॉमा टू करेंगे और देखो अभी मैं एंटर कर रहा हूँ तो प्रॉब्लम आया, एक और एंटर करना है तो ये दुरुस्त हो जाता है। अब यहाँ पे क्लिक करता हूँ मैं और शिफ्ट प्रेस करके यहाँ क्लिक करता हूँ।
और ये होम टैब है, ये फ़ॉन्ट का पैनल है और ये ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए टॉप एंड बॉटम बॉर्डर भी ले सकते हैं, top and thick bottom border भी ले सकते हैं, टॉप और डबल बॉटम बॉर्डर भी ले सकते हैं, या फिर यहाँ सिंगल लाइनें हैं वो भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर फ़िलहाल टॉप एंड बॉटम बॉर्डर ले लेता हूँ। तो देखो यहाँ पर ये आ गया है। उसके बाद देखो यहाँ क्लिक करना है, शिफ्ट प्रेस करना है और ये जो डी का है मेरा डी और एच वाला के वाला कॉलम यहाँ क्लिक कर देना, ये सिलेक्ट हो जाता है। यहाँ पे मर्ज करना है और यहाँ पर टाइप करना है आपको टोटल क्वांटिटी। उसके बाद यहाँ पे देखो यहाँ पे क्लिक करेंगे हम, सिलेक्शन हो जाता है। यहाँ पे देखो बोल्ड कर देंगे। अब यहाँ पर अगर मैं क्लिक करूँगा, अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पे क्लिक करूँगा तो देखो ये लेफ्ट में अलाइन हो जाता है। उसके बाद मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और यहाँ टाइप कर दूंगा मैं क्यूबिक मीटर। उसके बाद अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर क्लिक करूँगा तो ये इधर अलाइन हो जाता है। अब ये एसएसआर देखिए, यहाँ पर ये हमारा जो था ये दो ग्यारह का नंबर था, उसका ये डिस्क्रिप्शन था। अब ये जो है एडिशनल स्पेसिफिकेशन, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, इसे सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल सी करेंगे और यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे। आखिर में मेरा कर्सर होना ज़रूरी है और कंट्रोल we करेंगे तो ये यहाँ पर आ जाता है। ये जो स्पेसिफिकेशन था ये आप अलग से भी टाइप कर सकते हैं और इसे ब्रैकेट में भी टाइप कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये आइटम नंबर था, ये डिस्क्रिप्शन था, ये एसएसआर का आइटम नंबर था, ये उसकी क्वांटिटी थी, ये हमारा ये मेजरमेंट था, ये क्वांटिटी थी और ये टोटल क्वांटिटी थी। तो इस तरीके से ये आइटम नंबर एक यहाँ पर मेजरमेंट में कंप्लीट होता है। अब क्या किया जाता है, यहाँ पर देखिए ये है हमारा रेट एनालिसिस। अब रेट एनालिसिस के अंदर कई तरीके से रेट एनालिसिस बनाए जा सकते हैं। अभी यहाँ एक हम सिंपल तरीके से देखेंगे रेट एनालिसिस को हल्का सा, उसके बाद यहाँ रुक जाएंगे हम। तो थोड़ा सा सबसे पहले क्या होता है, इसका एक फॉर्मेट होता है। अभी सबसे पहले देखो यहाँ पर कोई दिखाई दे रहा है आपको बॉर्डर, जैसे यहाँ दिखाई दे रहा है कोई बॉर्डर नहीं। तो सबसे पहले क्या करना होता है, यहाँ बॉर्डर होना बहुत ज़रूरी है। तो वो कई तरीके से लाया जा सकता है। तो एक तरीका जो हमने कल देखा था वो देख लेते हैं। सबसे पहले तो देखो यहाँ पे पेज लेआउट है, उसके बाद यहाँ साइज़ है, ये ए फोर है। जैसे मैंने उस पर क्लिक किया तो देखो इस तरीके से ये यहाँ पे बॉर्डर आ गया है और बॉटम पे आ गया है। ये रेट एनालिसिस है। यहाँ पर देखिए ये होम टैब है, ये पेज लेआउट है, ये साइज़ है और ये ए फोर है। जो कल चीज़ बताई थी वो चीज़ भी आपको ध्यान रखना है और अभी जो बताया वो भी ध्यान रखना है। ये यहाँ पर आ जाता है। अब देखिए ये पहला है हमारा, तो ये ए वन पहला हो गया। अगर मैं यहाँ क्लिक करूँ तो देखो ये डी है और ये सिक्स है, तो डी सिक्स दिखाई देता है। अभी इस पर क्या करना है, यहाँ पर देखिए ये एसएसआर है हमारा। अभी थोड़ा सा अगर मैं यहाँ नीचे आऊँ तो यहाँ पे देखो तीन नंबर आ गया है, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अभी तक कोई नंबर भी नहीं है। यहाँ पे देखो अभी तक कोई नंबर भी नहीं आया है, लेकिन यहाँ पे देखो छः हो गया है। ये देखो यहाँ पर अलग अलग नंबर अभी शुरू हुए हैं। तो ये यहाँ से एक नंबर शुरू हुआ है, लेकिन यहाँ पे देखो आठ नंबर शुरू हुआ है। तो जो ये है, ये सेक्शन ए है और जनरल नोट से है ये। तो यहाँ पर देखिए जो ए है, वहाँ पे लिखा है कारपोरेशन एरिया। अगर कारपोरेशन एरिया का एस्टिमेट बना रहे हैं तो पाँच परसेंट ऐड होता है, और अगर ये बी पे देखिए Municipal Council एरिया का बना रहे हैं तो चार परसेंट ऐड होता है। और नीचे और भी चीज़ दी गई है जिसे हम बाद में देखेंगे। आज हमने सिर्फ इतना देखा कि ये जो सात नंबर का पेज है उस पर सेक्शन ए आता है। अगर मैं यहाँ डबल क्लिक करूँ और दस टाइप करूँ तो ये दस नंबर आया है, लेकिन यहाँ पर देखिए यहाँ पे चार है। तो अभी मैं अगर बोलूँ दस नंबर तो ये दस नंबर ये नहीं देखना है आपने, ये पीडीएफ का नंबर देखना है। मैं यहाँ डबल क्लिक करके सात टाइप करता हूँ। जब मैं ऐसा बोलूँ सात नंबर तो ये हमने पीडीएफ का नंबर डाला है, ये पेज नंबर नहीं डाला है हमने। तो यहाँ पर पेज नंबर सात है, यहाँ पर ये सात नंबर पे सेक्शन ए है और इसमें हमने एक चीज़ समझने की कोशिश की है कि Municipal Council एरिया का अगर एस्टिमेट है तो उस पर चार परसेंट ऐड होंगे। और इसमें और भी एक चीज़ बात करना बाकी है जो हम बाद में बात करेंगे। इसी तरीके से थोड़ा सा नीचे आएंगे अगर हम, तो यहाँ पे देखिए यहाँ आठ नंबर का पेज नज़र आता है और यहाँ पर हमें टैक्सेस एंड गवर्नमेंट सर्कुलर्स नज़र आता है। तो यहाँ पर हमें जो पहला पॉइंट है इसमें जीएसटी के ताल्लुक से हमें बात मालूम होती है, जीएसटी के ताल्लुक से बात हमें मालूम होती है जिस पे हम बाद में बात करेंगे। उसके नीचे अगर हम यहाँ बात करेंगे तो यहाँ पे देखो लेबर सीज वन परसेंट और, और नीचे अगर ये बी के बाद अगर सी पे बात करेंगे तो यहाँ पर देखो for labour amenities and all other overhead charges, यहाँ ये नज़र आता है। और उसके नीचे बात करेंगे तो यहाँ पे नज़र आता है टेन परसेंट कॉन्ट्रैक्टर्स प्रॉफिट। तो अभी हम इस पे बाद में बात करने वाले हैं, लेकिन हमें सिर्फ इतना मालूम हुआ आज कि ये जो एसएसआर है हमारा, इस पे अगर सात नंबर डालेंगे तो ये पेज आएगा जिसमें हमारा काम की चीज़ यहाँ परसेंटेज के रिलेशन से थी, जिसमें हमने देखा Municipal Council को चार परसेंट लगेगा। और थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आठ नंबर का पेज होता है, यहाँ पे चार नंबर नज़र आ रहा है टैक्सेस एंड गवर्नमेंट। और इसमें ये तीन चीज़ें हमारे काम की थी, जिसमें से हमने ये बात की कि यहाँ पे जीएसटी है जिसे हम बाद में देखेंगे, और यहाँ पर लेबर सीज एक परसेंट है, और यहाँ पर दो चीज़ें हैं, यहाँ पर देखिए दस परसेंट नज़र आता है और यहाँ पे भी दस परसेंट नज़र आता है। ये चीज़ों पे अभी जाना नहीं है आपने, ये चीज़ें हमारा मकसद नहीं है अभी सीखना। हमारा मकसद ये था कि इक्कीस परसेंट हमने एसएसआर के मुताबिक लाया और ये चार परसेंट हमने एसएसआर के मुताबिक लाया है। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर मुझे ये ए पर है, अभी मुझे इस, इसके बाजू में एक कॉलम बढ़ाना है, तो कैसे बढ़ाएंगे? तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट करता हूँ, ये होम टैब है, ये सेल है, ये इंसर्ट है और इंसर्ट कॉलम। तो जहाँ सिलेक्शन था उससे पहले ये बढ़ता है, उससे पहले ये बढ़ता है। अभी भी ये पेज के बाहर जा रहा है तो इसे थोड़ा सा आप यहाँ छोटा कर सकते हैं। ये पेज के अंदर रहना बहुत ज़रूरी है। बात यहाँ पर देखो, ये जो मेरा परसेंटेज था ना, ये पेज लेआउट के अंदर, इसे थोड़ा सा छोटा करता हूँ जिसे और बाद में मैं चेंज कर दूंगा। अब यहाँ पर देखिए कुछ रो छोड़ रहा हूँ मैं और यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं इक्वल करता हूँ। यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, यहाँ पर मैं इक्वल करूँगा और ये मेरा मेज़रमेंट शीट है। मेज़रमेंट शीट के अंदर देखो यहाँ पर मैं क्लिक करके एंटर करूँगा तो मेरा ये आइटम नंबर आ गया यहाँ पर। अब मैं यहाँ क्लिक करूँगा, इक्वल करूँगा और यहाँ मेज़रमेंट में यहाँ पर क्लिक करके एंटर करूँगा। उसके बाद देखो मैं यहाँ क्लिक करूँगा, ये मेरा होम है, यहाँ पे मर्ज है, यहाँ पे रैप टैक्स है। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, ये सेंटर है, इसे क्लिक करके मैं जस्टिफाई करूँगा। ये बॉटम है, इसको क्लिक करके मैं टॉप करूँगा और यहाँ पे ओके कर दूँगा। तो ये दुरुस्त हो गया। मैं यहाँ क्लिक करूँगा, इसे यहाँ पे टॉप, देखो ये जो वर्टिकल है ना, ये टॉप पे काम करते हैं और ये सेंटर हॉरिजेंटल काम करते हैं। तो ये हॉरिजेंटल सेंटर हो गया, ये हो गया। अब मैं यहाँ क्लिक करूँगा, इक्वल करूँगा और मेज़रमेंट में जाकर यहाँ पर क्लिक करूँगा तो ये मेरी चीज़ें यहाँ पे आ जाती है। ये जो 21% था यहाँ पर, तो ये 21% यहाँ माइनस होता है। यहाँ पे पहले मैं यहाँ इसका रेट लेकर आता हूँ। ये मेरा एसएसआर है, ये दो ग्यारह का मेरा रेट है। यहाँ पे मैं डबल क्लिक करता हूँ, इसे सिलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल सी करता हूँ और यहाँ पर मैं इसे डबल क्लिक करता हूँ, डबल क्लिक करता हूँ और कंट्रोल we करता हूँ और यहाँ बाहर क्लिक कर देना। अभी देखिए ये मुझे यहाँ पे किया है मैंने, तो मुझे यहाँ नहीं चाहिए, बिल्कुल इसके सामने चाहिए। तो क्या करेंगे, यहाँ डबल क्लिक करके कंट्रोल we करेंगे। ये यहाँ से मैं इसे निकाल देता हूँ क्योंकि आपको बताना मकसद था कि मुझे इसके सामने नहीं बल्कि इसके सामने टाइप करना है। अब मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, इसे बोल्ड कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने बोल्ड कर दिया और यहाँ पर देखिए इंक्रीज डेसिमल। ये मेरा डिस्क्रिप्शन है, ये मैंने लाया मेजरमेंट से, डिस्क्रिप्शन को, आइटम नंबर को, इसको। अब यहाँ पर देखो मेरा यूनिट है, तो मैं यहाँ इक्वल करूँगा और ये मेरा ये जो मेजरमेंट शीट है यहाँ पे क्लिक करके मैं एंटर कर दूंगा। तो आप देखो एक, दो, तीन और ये एक, चार चीज़ें मैंने लाई है मेजरमेंट शीट से और ये रेट लाया है मैंने ये एसएसआर से। तो यहाँ पर आपको मेज़रमेंट से जो चीज़ें आती है वो यहाँ लेकर आना होता है और जो चीज़ होती है हमारी रेट वो लाना होता है एसएसआर से। अब ये जो बाकी की चीज़ें हैं, ये मेरा मकसद बताना नहीं है, सिर्फ फॉर्मेट इस तरीके से होता है, ये बताना मेरा मकसद था। तो अब यहाँ पर देखिए जो 21 परसेंट माइनस हो रहा है तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पर इक्वल करूँगा और ये जो 21 परसेंट है इस पर क्लिक करूँगा और कीबोर्ड से F4 press करूँगा मैं और इंटर कर दूंगा, जिसकी वजह से ये लॉक हो गया। इसी तरीके से देखो ये स्काडा है यहाँ पर, यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, इक्वल करूँगा और ये जो स्काडा है इस पर क्लिक, ये स्काडा पे क्लिक करूँगा, कीबोर्ड से F4 press करके एंटर करूँगा। अभी इस आइटम को स्काडा भी नहीं लग रहा है, यहाँ पे कोई मटेरियल भी नहीं लग रहा है, सिर्फ आपको बतलाने के लिए मैंने ये किया है। उसके बाद देखिए 21 परसेंट मेरा आ गया, 126 मेरा यहाँ आ गया। अब यहाँ पर देखिए ये Municipal Council, ये कॉरपोरेशन नहीं है, तो अभी यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, इक्वल करूँगा और ये जो मेरा चार परसेंट है यहाँ पे क्लिक करके कीबोर्ड से F4 press करके इंटर कर दूंगा। तो देखिए यहाँ पर एक दो तीन चीज़ें आ गई। अब मैं यहाँ क्लिक करूँगा, इक्वल करूँगा और ये ये मेरा जो इक्कीस परसेंट है इस पर क्लिक करूँगा और कीबोर्ड से F4 press करके एंटर कर दूंगा। अब ये जो इक्कीस परसेंट यहाँ माइनस होता है, मुझे यहाँ फार्मूला डालना है। तो अभी देखो मैं यहाँ से ये निकाल देता हूँ, यहाँ से ये भी निकाल देता हूँ। अब ये जो चीज़ें हैं मेरी, ये जो ये चीज़ें लग रही थी मुझे, ये यहाँ से ये नहीं लग रहा था मुझे, तो इसे भी मैं सिलेक्ट करके यहाँ से निकाल देता हूँ। अब मेरे पास क्या चीज़ बची है देखो कि ये यहाँ पर 21 परसेंट है, तो मैं यहाँ क्लिक करूँगा, इक्वल करूँगा और ये जो मेरा ये है इस पर क्लिक करके मैं F4 press करके एंटर कर दूंगा। ये थोड़ा सा देखो मैं यहाँ से बढ़ा देता हूँ समझाने के लिए। तो यहाँ पे अगर मैं इस पर क्लिक करूँ, देखो ये इस पर, तो ये इस तरीके से दिखाई देगा। इक्वल करेंगे और ये जो स्काडा है यहाँ पे क्लिक करेंगे और F4 press करके एंटर कर देंगे। अब ये यहाँ पर क्लिक करूँगा मैं, इक्वल करूँगा और उसके बाद मेरे को देखो ये जो चार परसेंट वाला है, ये चार परसेंट यहाँ क्लिक करके F4 press करके एंटर कर दूंगा। उसी तरीके से मैं यहाँ क्लिक करूँगा, इक्वल, और यहाँ पर देखो ये इक्कीस परसेंट यहाँ पे क्लिक करूँगा, कीबोर्ड से F4 press करके एंटर कर दूंगा। अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे ये इक्कीस परसेंट माइनस कर रहा हूँ, तो यहाँ पे ये अमाउंट आना चाहिए। इस पर मुझे स्काडा नहीं लग रहा है, स्काडा मुझे नहीं लग रहा है, तो मैं क्या करूँगा फ़िलहाल यहाँ पर अभी मैं यहाँ ज़ीरो टाइप कर रहा हूँ। ये बाद में हम डिलीट कर देंगे, सिर्फ आपको समझाने के लिए किया मैंने कि, कि ये क्या कर रहे हैं हम। यहाँ पे अभी मैंने ज़ीरो कर दिया है, यहाँ पे चार परसेंट है मेरा, और ये जो इक्कीस परसेंट है यहाँ पर मुझे एक रो बढ़ाना है। मैं मुझे ये बतलाना है आपको कि रो कैसे बढ़ता है। अभी देखो मैं इस पर क्लिक करके इस पर क्लिक करता हूँ तो ये भी दुरुस्त हो जाएगा। अगर मैंने यहाँ क्लिक किया, जहाँ पर मैंने क्लिक किया उसके ऊपर रो बढ़ता है, इंसर्ट शीट रो। तो मैंने आज आपको ये भी बताया कि कॉलम कैसे ऐड करेंगे, मैंने आज ये भी बताया कि रो कैसे ऐड करेंगे, मैंने ये भी बताया कि किधर से इक्कीस परसेंट क्यों ले रहे, क्या ले रहे हैं। इस पर हम कल और डिस्कस करेंगे, कई दिन तक डिस्कस करने वाले होते हैं।